नमस्कार दोस्तों, स्टूडेंट्स, मैं विपुल राजपूत स्वागत करता हूं vipul education की कक्षा छः की हिंदी की कक्षा में आप सभी का। कल हमने पाठ नंबर एक वह चिड़िया जो, उसका अध्ययन किया, उसके प्रश्नोत्तर किए। आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप जाकर वह वीडियो देखें। आज हम अध्याय नंबर दो शुरू कर रहे हैं। पाठ का नाम है बचपन। चलिए अध्याय पढ़ते हैं। देखो, लेखिका जो है वो अपने बचपन के बारे में बताती है। इसमें जो लेखिका का नाम है, हम देखते हैं लेखिका कौन है। तो लेखिका का नाम है कृष्णा सोबती। कृष्णा सोबती जी जो है वो अपने बचपन के बारे में इस बारे में बता रही है। मैं तुम्हें अपने बचपन की ओर ले जाऊंगी, यानी लेखिका जी कहती है कि मैं तुम्हें अपने बचपन की ओर, यानी अपने बचपन में ले जाऊंगी। मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी हूँ कि तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ, तुम्हारी नानी भी। यानी लेखिका उस मतलब उम्र में बड़ी है, मतलब स्टूडेंट्स विद्यार्थियों से कह रही है कि मैं तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ, नानी की उम्र की भी, बड़ी बुआ भी, बड़ी मौसी भी, यानी आप बुआ भी हो सकती है, मौसी भी। परिवार में मुझे सभी लोग जीजी कहकर ही पुकारते हैं, यानी परिवार के सभी लोग जो है इन्हें जीजी कहकर ही पुकारते हैं। हाँ, मैं इन दोनों कुछ बड़ा बड़ा यानी उम्र में सयाना महसूस करने लगा, यानी मैं इन दोनों जो है अपने को कुछ बड़ा बड़ा यानी उम्र में जो मतलब परिपक्वता जिसे कहते हैं वो महसूस करने लगी हूँ। शायद इसलिए कि पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी, क्योंकि वह पिछली शताब्दी में, यानी शताब्दी मतलब सदी का मतलब होता है, मतलब सौ वर्षों का एक जो समय होता है उसे शताब्दी कहते हैं। जैसे दशक होता है, दस साल का समय होता है दशक कहते हैं, उसी प्रकार सौ सालों के एक समय को शताब्दी कहते हैं। जैसे उन्नीसवीं शताब्दी, बीसवीं शताब्दी, इक्कीसवीं शताब्दी, ऐसे। मेरे पहनने ओढ़ने में भी काफ़ी बदलाव आए, यानी उनके पहनने ओढ़ने में भी काफ़ी बदलाव आए। पहले मैं रंग बिरंगी कपड़े पहनती रही हूँ, यानी पहले जो है रंग बिरंगे कपड़े पहनती रही है। नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेटी, यानी ये उनके कपड़ों के प्रकार है कि नीले कलर के कपड़े, कभी जामुनी, कभी ग्रे, काला और चॉकलेटी। अब मन कुछ ऐसा करता है कि सफ़ेद पहनूं, यानी अब उनका मन ऐसा करता है कि सफ़ेद कपड़े पहनूं, गहरे नहीं, मतलब गहरे नहीं, हल्के रंग के, मतलब एकदम हल्के रंग के। मैंने पिछले दशकों में तरह तरह की पोशाक पहनी, यानी पिछले दशकों में, दशक मतलब दस साल का अंतर में का अलग अलग तरह की पोशाक पहने, यानी पहले फ्रॉक, मतलब जब लड़कियां छोटी होती है फ्रॉक, फिर निक्कर, वोकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे, और अब चू अब चूड़ीदार और घेरदार कुर्ती, यानी अब चूड़ीदार और घेरदार कुर्ती पहनती है। बचपन के कुछ फ्रॉक तो मुझे अब तक याद है। उन्होंने कहते हैं कि बचपन के जो कुछ फ्रॉक पहने उन्हें अब भी याद है, जैसे हल्की नीली और पीली धारी वाला फ्रॉक, यानी हल्की जो नीली और पीली धारी वाला फ्रॉक है उनका गोल कॉलर और बाजू पर भी गोल है कफ, हल्के गुलाबी रंग का बारीक चुनोटो वाला घेरदार फ्रॉक, यानी हल्के गुलाबी रंग का जो बारीक चुनोटो वाला घेरदार फ्रॉक है वो, नीचे गुलाबी रंग की फ्रिल।
उन दिनों फ्रॉक के ऊपर की जेब में रुमाल और बालों में इतराते रंग बिरंगे रिबन का चलन था। यानी उन दिनों फ्रॉक की जो ऊपर की जेब थी उसमें रुमाल रखते थे और बालों में अलग अलग टाइप के रबड़ रिबन, मतलब जो लड़कियां लगाती है जो रिबन होते वो चलन था। लेमन कलर का बड़े प्लेटफॉर्म प्लेटों वाला गर्म फ्रॉक जिसे नीचे फर टंकी थी, यानी ये लेमन कलर का यानी नींबू के जो कलर होता है उसके अंदर प्लेटों वाला गर्म गर्म फ्रॉक जिसके नीचे फर टंकी थी। दो टयूनिक भी याद है, यानी जो टयूनिक है वो भी याद है, एक चॉकलेट रंग का और अंदर की कोटी प्याजी, दूसरे ग्रह उसके साथ सफ़ेद कोटी, मतलब उसके टयूनिक कपड़े हैं। मुझे अपने मोजे और स्टॉकिंग भी याद है, यानी उसके बाद अपने मोजे और जो स्टॉकिंग है वो भी याद है। बचपन में हमें अपने खुद अपने मोजे खुद धोने पड़ते थे, यानी बचपन में जो है खुद अपने मोजे खुद ही धोने पड़ते थे। वह नौकर या नौकरानी को नहीं दिए जा सकते थे, इनकी सख्त मनाही थी, यानी उनके घर में मनाही थी कि नौकर नौकरानी नहीं स्वयं अपने मोजे धोएं। हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लगते थे, यानी इतवार यानी रविवार के दिन सुबह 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 इसी काम में लग जाते थे, यानी मोजे धोने के। धो लेने के बाद अपनी अपनी जूते पॉलिश करके चमकाते, यानी धोने के बाद जो है अपनी अपनी जूते पॉलिश करके चमकाते। जब जूते कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती, यानी जब जूतों को कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की जो चमक थी वो उभरने लगती। सर्वर मुझे आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है, यानी वो कहते हैं कि मुझे आज भी जो बूट पॉलिश करना है वो अच्छा लगता है। हालांकि अब नई नई किस्म के शू आ चुके हैं, यानी अब नए नए किस्म के जूते आ चुके हैं। कहना होगा कि ये पहले से कहीं और ज़्यादा आरामदायक, यानी पहले से ज़्यादा जो है आरामदायक जूते हैं। हमें जब नए जूते मिलते हैं तो उनके साथ छालों का इलाज शुरू हो जाता है, क्योंकि आपको पता है कि जब नई नई कोई भी आप जूते या चप्पल पहनते हो, नए जो आते हैं वो पैरों को चुभते हैं। जब कभी लंबी सैर पर निकलते अपने पास रुई ज़रूर रखते। रुई क्यों रखते? क्योंकि आपको पता है कि नया जूता है वो लगता है पैरों को, इसलिए जूता लगता है तो रुई जो है मोजे के अंदर। हाँ, हमारे तुम्हारे बचपन में तो बहुत फ़र्क आ चुका है, यानी आज के और उस समय के बचपन में बहुत फ़र्क है। हर शनिचर को हमें ओलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता, यानी हर शनिवार को जो है उन्हें तेल जो है पीना पड़ता। यह एक मुश्किल काम था, यानी बहुत मुश्किल काम था। शनिचर की सुबह से ही नाक में इसकी गंध आने लगती, यानी शनिवार की सुबह से ही जो है नाक में इसकी गंध आने लगती थी। छोटे शीशे के गिलास, यानी छोटे छोटे शीशे के गिलास जिन पर ठीक खुराक के निशान पड़े रहते हैं, यानी खुराक के निशान पड़े रहते, उन्हें देखते मितली आने लगती, मितली मतलब उल्टी आने लगती थी। मुझे आज भी लगता है कि अगर हम न भी पीते तो वह शनिवारी दवा तो कुछ ज़्यादा बिगाड़ने वाली नहीं थी, यानी अगर हम उन्हें नहीं भी पीते तो वह शनिवारी दवा हमारा कुछ ज़्यादा बिगाड़ने वाली नहीं थी, सेहत ठीक रहती है, यानी उनका जो है सेहत अच्छी रहती। तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है, यानी आज के टाइम में और उस टाइम में काफ़ी अंतर आ चुका है। यहाँ तक कि बचपन की दिलचस्पियाँ बदल गई, यानी बचपन का जो एक्सपीरियंस है वो भी अलग हो गया, यानी पहले बचपन में अलग दिलचस्पियाँ थी, अब अलग दिलचस्पियाँ हैं।
याद रहे उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थे, रेडियो टेलीविज़न नहीं थे। यानी उन वो जो टाइम था उसमें कुछ घरों में ग्रामोफोन भी थे, रेडियो टेलीविज़न उन समय में नहीं थे। हमारे बचपन की कुल्फ़ी आइसक्रीम हो गई, यानी हमारे बचपन में जो कुल्फ़ी मिलती थी वो आइसक्रीम हो गई। कचौड़ा कचौड़ी समोसे जो है अब पेटीज में बदल गए हैं। सैतूस और फलासे खसखस के शरबत को, फलासे और खसखस के जो शरबत है अब कोक और पेप्सी में बदल गए हैं। उन दिनों कोक नहीं, लेमनोड और विमटो मिलते थे, मतलब कोल्ड ड्रिंक के प्रकार है। शिमला और नई दिल्ली में बड़े हुए बच्चों को वेगर्स और डेविंका रेस्तरां की चॉकलेट और पेस्ट्री मज़ा देने वाली होती है। यानी शिमला और जो नई दिल्ली में बड़े हुए बच्चे उनको जो वेगर्स है, डेविका और इस तरह की जो चॉकलेट और पेस्ट्री मज़ा देने वाली होती है। हम भाई बहनों की ड्यूटी लगती शिमला माल से ब्राउन ब्रेड लाने की, यानी जो भाई बहन थी शिमला का जो मॉल है उससे ब्राउन ब्रेड लाने की। हमारा घर मॉल से ज़्यादा दूर नहीं था, यानी कम दूरी पर था। एक छोटी सी चढ़ाई थी और गिरजा मैदान पहुंच जाते, यानी जो गिरजा मैदान था वहाँ पहुंच जाते, वहाँ से एक उतराई उतरते और मॉल पर पहुंच जाते। कन्फेक्शनरी काउंटर पर तरह तरह की पेस्ट्री और चॉकलेट की खुशबू मनभावनी थी, यानी जो काउंटर होता था उस पर पेस्ट्री और चॉकलेट की खुशबू मन भावनी थी, मतलब मन को ललचाती थी। हमें हफ्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी, यानी हफ्ते में एक ही बार चॉकलेट खा सकते थे। सबसे ज़्यादा मेरे पास चॉकलेट टॉफ़ी का स्टॉक रहता है, यानी मैं अपने पास चॉकलेट और टॉफ़ी का क्या है स्टॉक रखती थी। मैं चॉकलेट लेकर खड़े खड़े कभी नहीं खाती, यानी मैं चॉकलेट को लेकर कभी कभी खड़े खड़े नहीं खाती। घर लौटकर साइड बोर्ड पर रख देती और रात को खाने के बाद बिस्तर में लेट कर मज़े ले लेके खाती। यानी घर क्या करती, घर आकर साइड बोर्ड पर रख देती और जब रात को खाना खाने के बाद जब बिस्तर पर सोती हैं उस समय लेट कर मज़े ले लेके उसे खाती। शिमला के काफल भी बहुत ही आते हैं। काफल मतलब कुछ फ्रूट होते हैं खट्टे मीठे, कुछ एकदम लाल लाल, कुछ गुलाबी रस भरे कसमल, कसमल मतलब लाल रंग के। सोच कर ही मुंह में पानी भरा है, यानी मतलब उनको सोच कर ही मुंह में पानी भरा आता है। चेस्टनट एक और गजब की चीज़ है। चेस्टनट जो होता है एक और गजब की चीज़ थी। आग पर भूनी जाती है और फिर छिलके उतार के मुंह में, यानी उनको आग पर भूना जाता है और फिर उनके मुंह में। चने और गरम अनारदाने का चूर्ण, चने और जोर, चना जोर गरम और अनारदाने का उस समय चूर्ण मिलता था। चने जोर गरम की पुड़िया जो तब थी वह अब भी नज़र आती है। पुराने कागजों से बनी इस पुड़िया में नीरा नीरा हाथ का कमाल है, यानी उस पुराने कागज़ में बनी इस पुड़िया में सिर्फ हाथों का कमाल है। नीचे से तिरछे लपेटते हुए ऊपर से इतनी चौड़ी के चने आसानी से हथेली पर पहुंचा, यानी ये नीचे से तिरछे लपेटते हुए ऊपर से इतनी चौड़ी थी कि चने जो है आराम से हाथों में पहुंच सकते थे। एक वक्त था जब फिल्म का गाना चना जोर गरम बाबू मैं लाया जोरदार चना जोर गरम, उन्होंने स्कूल के हर बच्चे को आता था, मतलब उस समय का गाना था फिल्म का, ये हर स्कूल के बच्चे को आता था। कुछ बच्चे पुड़िया पर तेज मसाला बुरकवाते, यानी मतलब बहुत तेज मसाला बुरकवाते। पूरा गिरजा मैदान घूमने तक यह पुड़िया चलती, पूरा जो गिरजा मैदान था उसको घूमने तक ये पुड़िया चलती।
एक एक चना पापड़ी मुंह में डालने और कदम उठाने में एक खासी लगता है, मतलब एक एक चना खाते और कदम उठाते, मतलब एक अलग ही माहौल था। छुटपन में हमने शिमला रिज पर बहुत मजे की। शिमला जो रिज है उस पर बहुत मजे की, घोड़ों की सवारी की। शिमला के हर बच्चे कभी न कभी ये मौका मिल ही जाता था। हम जाने क्यों घोड़ों को कुछ कमतर करके समझते थे, मतलब घोड़ों को जो है कुछ कम समझते थे, उन पर हंसते। ननिहाल के घोड़े खूब हष्ट-पुष्ट और खूबसूरत, उनकी बात फिर कभी, मतलब उसके ननिहाल के भी घोड़े अच्छे थे लेकिन उनकी बात फिर कभी करते हैं। शाम को रंग बिरंगे गुब्बारे, सामने जाखू का पेड़, मतलब एक पेड़ है, जाखू का पहाड़ है ऊंचा, वहाँ से चर्च, चर्च की घंटियाँ बजती तो दूर दूर तक उनकी गूंज फैल जाती। लगता है इसके संगीत से प्रभु यीशु स्वयं में कुछ कह रही हूँ। सामने आकाश पर सूर्यास्त हो रहा है, मतलब आकाश पर सूर्यास्त होता, गुलाबी सुनहरी धारियाँ नीले आसमान पर फैल रही है, मतलब जब सूर्यास्त होता है उस समय का दृश्य है कि गुलाबी सुनहरी धारियाँ जो है नीले आसमान पर फैल रही है। दूर दूर फैले पहाड़ों के मुखड़े गहराने लगे और देखते जो बत्तियां हैं वो टिमटिमाने लगी। रिज पर की रौनक और माल की दुकान की चमक के भी क्या करनी, रिज पर जो रौनक थी और माल की दुकान की चमक की क्या करनी। स्कैंडल पॉइंट की भीड़ से उभरता कोलाहल, ये जो स्कैंडल पॉइंट है उसकी भीड़ से उभरता कोलाहल भी आता है। सर्वर स्कैंडल पॉइंट के ठीक सामने उन दिनों एक दुकान हुआ करती है, जो मतलब जो स्कैंडल पॉइंट है उसके सामने एक दुकान हुआ करती थी जिसके शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था, यानी उसका जो शोरूम था उसमें शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। इसकी पटरियां उस पर खड़ी छोटे छोटे डिब्बों वाली ट्रेन, यानी इसकी पटरियां और उस पर खड़ी छोटे डिब्बों वाली ट्रेन, एक और लाल टीन की छत वाला स्टेशन और सामने सिग्नल दिखता देता खंबा, थोड़ी थोड़ी दूर पर बनी हुई सुरंगें भी। पिछली सदी में तेज़ रफ्तार वाली गाड़ी वही थी, यानी पिछली सदी में अगर बात करें तेज़ रफ्तार वाली गाड़ी शिमला कालका ट्रेन थी। कभी कभी हवाई जहाज़ भी देखने को मिलते हैं, मतलब कभी कभी हवाई जहाज़ भी आते। दिल्ली में जब भी उनकी आवाज़ आती बच्चे उन्हें देख देखने बाहर दौड़ते, मतलब जब भी हवाई जहाज़ की आवाज़ आती बच्चे दौड़ देखते उन्हें बाहर दौड़ते। देखता एक भारी भरकम पक्षी उड़ती, मतलब ऐसा लगता है एक भारी भरकम पक्षी उड़ा है पंख फैलाकर, और ये देखो, और वह गायब हो गया। उसकी स्पीड इतनी तेज़ लगती कि हाँ, गाड़ी के मॉडल वाली दुकान के साथ एक और ऐसी दुकान थी, मतलब गाड़ी की जो मॉडल वाली दुकान थी उसके एक और ऐसी दुकान थी जो मुझे कभी भी नहीं भूलती, मतलब कभी उसे भूलते नहीं। ये वह दुकान थी जहाँ मेरा पहला चश्मा बना था, वहाँ आंखों के डॉक्टर अंग्रेज़ थे, यानी वहाँ पर जो है इनका पहला चश्मा बना था और वहाँ को जो आंखों के डॉक्टर थे वो अंग्रेज़ थे। शुरू शुरू में चश्मा लगाना बड़ा अटपटा लगा, यानी शुरुआत में उन्हें चश्मा लगाना बड़ा अटपटा लगा। छोटे बड़े मेरे चेहरे की ओर देखते और कहते आंखों में कुछ तकलीफ है, यानी जो भी लोग उसे देखते और कहते कि आंखों में क्या तकलीफ है। इस उम्र में न, यानी इस उम्र में न दूध पिया करो, यानी कह सलाह देते दूध पिया करो। मैं डॉक्टर साहिबा का कहा दोहरा देती, कुछ देर पहनूंगी तो ऐनक उतर जाएगी। उन्होंने कहा कि डॉक्टर जो कहते कि कुछ देर पहनोगी तो ऐनक उतर जाएगा। वैसे डॉक्टर साहिब ने पूरा आश्वासन दिया था, लेकिन चश्मा अब तक नहीं उतरा। यानी उन्होंने आश्वासन दिया था लेकिन चश्मा आज तक नहीं उतरा। नंबर बस कम ही होता रहा, मतलब नंबर कम होता रहे। मैं अपने आप इसकी जिम्मेवार हूँ, मैं खुद जिम्मेदार हूँ। जब आप दिन की रोशनी छोड़कर रात में टेबल लैंप के सामने काम करोगे तो इसके अलावा और क्या होगा। यानी जब आप दिन की रोशनी के अलावा रात में जो टेबल लैंप है उसके सामने काम करोगे तो और क्या होगा। हाँ, जब पहली बार मैंने चश्मा लगाया तो मेरे चचेरे भाई ने मुझे छेड़ा और देखो देखो कैसी लग रही, उसका चचेरे उसने कहा देखो देखो कैसी लग रही है। आंखों पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की, यानी उन्होंने कहा कि आंखों पर लगाया चश्मा ताकि सूझे सूझे दूर की, यानी दूर की देख सके। ये नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की, यानी उसने कहा कि ये लड़की को नहीं मालूम इसकी सूरत कैसी है, लंगूर जैसी। मैं खींची मुझ पर यह क्यों दोहराया जा रहा है, पर शेर बुरा ना लगा, यानी वो मतलब खींच गए उससे, लेकिन मुझ पर यह बात क्यों दोहराई जा रही है, लेकिन उन्हें शेर बुरा ना लगा। जब वह चाय पीकर चल गए तो मैं अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़े हुई, यानी जब वह चाय पीकर चला गया तो अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी हुई। कई बार अपने देखा, यानी खुद को देखा, ऐनक उतारी फिर पहनी फिर उतारी, देखती रही और देखती रही। सूरत बनी लंगूर की नहीं नहीं हाँ हाँ, मतलब सूरत बनी लंगूर की नहीं नहीं हाँ हाँ। मैं अपने छोटे भाई का टोपा उठाकर सिर पर रखा, ये छोटे भाई का टोपा उठाकर सिर पर रखा, कुछ अजीब लगा, यानी अजीब सी बात लगी, अच्छी भी और मजाकिया भी, अच्छी भी लगी और मजाकिया भी। तब की बात थी, अब तो चेहरे के साथ घुल मिल गया चश्मा, यानी उस समय की बात थी, अब तो चेहरे के साथ घुल मिल गया है चश्मा। जब कभी उतारा हुआ था चेहरा खाली खाली, यानी जब उस समय कभी उतारा था तो चेहरा एकदम खाली खाली लगने लगता है। याद आ गया वह टोपा, यानी वो टोपा याद आ गया, काली फ्रेम का चश्मा और लंगूर की सूरत भी। हाँ, इन दिनों शिमला में मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ। मैंने कई रंगों की जामा जमा कर ली है, कहाँ से दुपट्टों का ओढ़ना और कहाँ सहज सुबती वाली हिमाचली टोपियाँ। तो ये है कृष्णा सुभूति जी के बचपन की कथाएं। आपको कैसा लगा वीडियो? उम्मीद हूँ आप भी वीडियो देखने के बाद अपने बचपन में चले गए होंगे। तो अपने कुछ किस्से हमें कमेंट में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए प्रश्नोत्तर देखते हैं। लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या काम करती थी? तो आपको अभी अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया, वही इसका उत्तर है कि इतवार की सुबह जो है वो मतलब अपने इतवार की सुबह इसी में लगते हैं, धोने लेने के बाद अपनी अपनी जूते पॉलिश करके चमकते हैं। जब जूते कपड़े या ब्रश रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती। ये इतवार का काम था, ठीक है। तो ये इस पहले प्रश्न का उत्तर है। दूसरा प्रश्न है, तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय कितनी रोज के है। इस बात के लेखिका क्या क्या उदाहरण देती है? वो अलग अलग उदाहरण देते हैं कि उस समय जैसे मतलब अब जो उस समय के बच्चे चॉकलेट और वह खाते थे और अब समय के बच्चे अलग अलग चीज़ें खाते हैं। पहले शरबत पीते थे, अब पेप्सी पीते हैं, वो उदाहरण है, वो आपको इसका उत्तर लिखना है। तीसरा प्रश्न है, पाठ से पता करके लिखो कि लेखिका चश्मा क्यों लगाना पड़ा, चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई ने क्या कहे।
तो उनको जो है चश्मा मतलब हो सकता है आंखों में तकलीफ हो गई तब उन्हें चश्मा लगाना पड़ा। चचेरे भाई उन्हें क्या कह के चिढ़ाते थे? तो ये ऊपर छोटी सी कविता जो लिखी थी ना, ये आँख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की, ये नहीं लड़की लड़की को सूरत बनी लंगूर की है। लेखिका अपने बचपन में कौन सी चीज़ें मज़ा ले के लेके खाती थी, उनमें से कुछ प्रमुख फलों के नाम लिखे। तो ऊपर लिखे हुए हैं यहाँ पर आप देखोगे थोड़े से, जैसे ये देखो ये फल जो है का फल है खट्टे मीठे, उसके अलावा चेस्टनट है, चने, इनके बारे में वो बताया गया है, ठीक है। तो ये आज हमारा पाठ हो गया। आप उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करें। कमेंट में अपने बचपन की बातें ज़रूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।